यूपीए हो या एनडीए, राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार तय करने और फिर उसके समर्थन को लेकर गठबंधन की राजनीति में जिस तरह से विश्वास और तालमेल की कमी नजर आई, उसे देखकर यह कहना मुश्किल नहीं कि 2014 के चुनाव तक राष्ट्रीय राजनीति में बड़ी तस्वीर बदल सकती है। हमारे साथ इस वक्त बीजेपी नेता, हिमाचल के पूर्व मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद shanta kumar मौजूद हैं, उन्हीं से जानते हैं। शांता जी, अभी राष्ट्रीय राजनीति जिस मुकाम पर खड़ी है, आपको लगता है कि सहयोग की राजनीति इसी तरह से 2014 के चुनाव तक चलेगी या तस्वीर बदल जाएगी?
देखिए, मैं इस संबंध में एक बात बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण समझता हूँ कि भारत की राजनीति को जितना दिन प्रतिदिन मैच्योर होना चाहिए था, उतनी इमैच्योर होती चली जा रही है। और वही बात जो आपने कही, वो पूरे विपक्ष में, पूरी पार्टियों में मैं देख रहा हूँ कि परिपक्वता की कमी है, सोच की कमी है। और लेकिन आज देश की स्थिति यह है कि दिल्ली में जो सरकार है उसको तो कोई नहीं चाहता, उसका विकल्प एनडीए के अलावा और कोई नहीं है। एनडीए में कुछ समस्याएं आई हैं, हम कोशिश कर रहे हैं उन समस्याओं का समाधान करेंगे। धीरे धीरे मुझे लगता है चीज़ें सुलझ जाएंगी, क्योंकि वक्त की ज़रूरत है और वक्त की ज़रूरत के आगे पार्टियों को झुकना पड़ेगा, विचार करना पड़ेगा, मिल करके चलना पड़ेगा।
लेकिन जेडीयू तो झुकने को तैयार नहीं है बीजेपी के आगे।
देखिए, ये जो बहस प्रधानमंत्री की शुरू हो गई, ये बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण है। इस बहस का कोई मतलब नहीं और इस बहस को आगे बढ़ाने में जिसने जो गलती की है, सभी ने गलतियां की। अभी समय है, हमको चुनाव लड़ना है, जीत जाएंगे उसके बाद ये सारे निर्णय होने या समय से पहले निर्णय कर लेंगे। अभी से कौन प्रोजेक्ट हो रहा है, कौन प्रोजेक्ट कर रहा है, ये बहस बिल्कुल इररेलेवेंट है।
आपके हिसाब से क्या जो प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार है वो बीजेपी को पहले तय कर देना चाहिए या नहीं?
देखिए, ये सारी बातें बैठ कर तय करनी है, बीजेपी को भी बैठ कर तय करना है और अकेला बीजेपी तय नहीं कर सकता। हमको एनडीए को पूरे सब लोगों को विश्वास में लेकर के तय करना है, विचार विमर्श करके जो सहमति बने उस सहमति के बाद ये निर्णय होना चाहिए।
आपके हिसाब से आपकी पार्टी का राष्ट्रपति, माफ कीजिएगा, प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार कैसा होना चाहिए?
नहीं, प्रधानमंत्री का उम्मीदवार वो होना चाहिए जो पूरे देश को आगे बढ़ा सके, ले जा सके, और उसमें जो निर्णय होता है, क्योंकि ऊपर के पाँच सात लोग होते हैं जिनमें कोई भी हो सकता है, तो किसी एक के बारे में सहमति बनती है। सहमति सभी लोग मिलकर बैठकर आपस में विचार करके करते हैं।
आपको लगता है कि नरेंद्र मोदी जिस तरह से आप कह रहे हैं देश को आगे ले जाने वाला प्रधानमंत्री होना चाहिए, उनमें वो क्षमता है?
देखिए, मैं किसी भी नेता के मेरिट को डिस्कस यहाँ नहीं करना चाहता। भारतीय जनता पार्टी के पास बहुत लोग हैं, बहुत पोटेंशियल उनमें है और उनके बारे में, लेकिन निर्णय सहमति से सब लोग करेंगे।
आपको लगता है कि बीजेपी के साथ साथ जो बाकी घटक दल हैं उनकी हाँ भी जरूरी होनी चाहिए?
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से, क्योंकि अकेले भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने की संभावना तो है नहीं, ये हमको सोचना भी नहीं चाहिए। तो ये जो एनडीए है उसको ही वही विकल्प है, कांग्रेस का विकल्प केवल एनडीए है और इसलिए एनडीए में जो सहयोगी दल हैं उनके साथ मिलकर बैठकर बातचीत होनी चाहिए। और ये जो राष्ट्रपति चुनाव पर थोड़ा सा बिखराव हुआ है, अच्छा नहीं, दुर्भाग्यपूर्ण है।
आपको लगता नहीं कि ये 2014 से पहले एक एसिड टेस्ट था और जिसमें बीजेपी फेल हुई है, बिखराव को आप रोक नहीं पाए और जेडीयू लगातार उनके नेता, ना कि बड़े नेता बल्कि उनके जो स्टेट लेवल के नेता हैं वो भी लगातार बीजेपी पे हमले बोल रहे हैं। आज शरद यादव को ये कहना पड़ा कि बिना पूछे कोई बयान ना दे।
मैंने यही कहा ना कि अपरिपक्वता देश में भी आई है, अपरिपक्वता राजनीतिक दलों में भी आई है। मैं
स्वार्थी हो गए आपके हिसाब से?
अपरिपक्वता हो गई है, किस विषय पर कब क्या बोलना चाहिए, इसका जो विवेक है वो थोड़ा सा कम हो गया है।
लेकिन बीजेपी पिछले दो तीन तीन सालों से ऐसा देखने में आया है कि नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार में जो एक कोल्ड वॉर चल रही थी वो अब ओपन हो चुकी है, खुलकर सामने आ चुकी है, उसे खत्म नहीं कर पाई और यहां तक कि बीजेपी और जदयू का रिश्ता खत्म होने की कगार पर पहुंच गया है।
ये अच्छी बात नहीं हुई और इसमें इसे मुझे लगता है कि दोनों पार्टियों की कमी रही। नहीं, देखिए, जहां तक भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेताओं का संबंध है, उनकी चिंता है ये, इन दोनों के आपस में जो टकराव है उससे हम चिंतित हैं और भारतीय जनता पार्टी के सब नेता पूरी कोशिश करके उसको समाप्त करने की कोशिश करेंगे।
आप ईमानदारी से शांता जी एक जवाब जानना चाहूंगा, आपको लगता है कि बीजेपी के पास आज की डेट में प्रधानमंत्री पद के लिए मोदी के अलावा कोई विकल्प है?
नहीं, ऐसा मैं नहीं समझता। भारतीय जनता पार्टी के साथ बहुत योग्य लोग हैं, बहुत योग्य लोग हैं, जिसको भी जिस काम के लिए सहमति के द्वारा खड़ा किया जाएगा वो उस काम को पूरा करेंगे।
आपको लगता है कि नरेंद्र मोदी जो चाहते हैं वो बीजेपी में अपनी मर्जी मनवा कर रहते हैं?
देखिए, मैंने कहा ना कि कुछ घटनाएँ ऐसी घटी हैं, पार्टी से ऊपर तो कोई होता नहीं, होना भी नहीं चाहिए। पार्टी अनुशासन, पार्टी की मर्यादा और पार्टी के अनुशासन में सब लोग चल रहे हैं, ये तो मैसेज ठीक ढंग से जाना चाहिए। उसमें कहीं पर कमी आई है, वो अच्छी बात नहीं है, हम उस कमी को दूर करने की कोशिश करेंगे। हिंदुत्व पूजा पद्धति नहीं है, हिंदुत्व एंटी मुस्लिम्म नहीं है, हिंदुत्व जीवन पद्धति है। मैं इस कमी को स्वीकार करता हूं कि एक अकेला विवेकानंद दुनिया को हिंदुत्व समझा पाया, हम और हमारे कुछ सहयोगी हिंदुत्व ठीक ढंग से नहीं समझा पाए, उस दिशा में कुछ गलतियां रही। और मैं तो व्यक्तिगत रूप से ये मानता हूं कि 6 दिसंबर अयोध्या में जो कुछ हुआ था बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण था, उससे हिंदुत्व को नुकसान हुआ है।
आपने कहा कि अयोध्या में जो हुआ वो ठीक नहीं था, तो क्या 2002 में जो गुजरात में हुआ आपके हिसाब से वो ठीक था?
मैं पहले वो कैसे ठीक हो सकता है? <laughs> वो भी ठीक नहीं था।
राष्ट्रपति के चुनाव में आपने देखा होगा आप लोगों की तैयारी नहीं थी। संगमा तो अच्छा हुआ कि पहले से तैयारी किए हुए थे, वरना आप तो ना चुनाव लड़ते और ना प्रणब मुखर्जी को समर्थन कर पाते। तो ऐसी स्थिति में एक इतना बड़ा विपक्षी दल हो, यह भी तो शर्मलायक स्थिति है।
मैंने कहा ना, इसमें कमी रही है, इसमें कमी रही है। शुरू से जिस ढंग का होमवर्क होना चाहिए था और जिस ढंग का सारा विचार, उसमें कमी रही। कमी के कई कारण थे, लेकिन कुल मिलाकर कमी तो रही है।
और लोकसभा चुनाव में shanta kumar का साफ-साफ मानना है कि अगर बीजेपी अकेली अपने दम पर चाहेगी तो सत्ता में नहीं आ सकती, लिहाजा एनडीए के जो बाकी घटक हैं उनको ये समझना पड़ेगा कि अगर सत्ता में दोबारा लौटना है तो एकजुट रहना पड़ेगा, वरना सत्ता की कुर्सी नजदीक नहीं है।